नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। आपने कभी सोचा है, सोचा तो होगा कि जैसे ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोई राष्ट्र हित का काम करते हैं, किसी प्रोजेक्ट का शिलान्यास या उद्घाटन करते हैं, कोई राष्ट्र हित में भाषण देते हैं या विदेशी जो प्रमुख चेहरे हैं वो नरेंद्र मोदी की प्रशंसा करते हैं, वाहवाही करते हैं, उनको सम्मान देते हैं, तो ये कांग्रेस के नेताओं को, उनके प्रवक्ताओं को मिर्गी के दौरे क्यों पड़ने लगते हैं? ये आपा क्यों खो बैठते हैं? बौखला क्यों जाते हैं? और दूसरा प्रश्न, क्या कभी आपने इस पर विचार किया है कि ये राहुल गांधी बार-बार विदेश दौरे पर क्यों जाते हैं? विदेश यात्राएं करने का इनको शौक है, ये तो समझ में आ रहा है। एक ऐसे खानदान से ताल्लुक़ रखते हैं, एक ऐसे परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं जिसमें जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, खुद इनके पिताश्री राजीव गांधी तीन-तीन प्रधानमंत्री रहे हैं। और जवाहरलाल नेहरू तो 16-17 साल, इंदिरा गांधी 15-16 साल और इनके पिताजी भी 5 साल उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक प्रधानमंत्री रहे हैं। और इनकी माताजी चूँकि इटली की हैं, इसलिए नानी के घर जाते ही होंगे बचपन से। और उसके बाद फिर अगर विदेश में ही पढ़ाई हो रही है, ब्रिटेन में ही किसी कंपनी में नौकरी भी की है, तो जो बाहर की चमक दमक है, जो आबो हवा है, उसके प्रति आसक्ति समझ में आती है। तो कई बार लोग कहते हैं कि थाईलैंड गए हैं, कई बार कहते हैं कि सिंगापुर गए हैं, कहीं दूसरी जगह गए हैं, कई बार पता लगता है इटली गए हैं, कई बार पता लगता है कि लंदन गए हैं और लंदन में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गए हैं या मीडिया से बात की है या वहाँ जो भारतीय रह रहे हैं उनके कुछ ग्रुप्स से बात की है। और यहाँ जो लुटियन मीडिया के लोग बैठे रहते हैं वो इन सब चीज़ों को बड़ा हाथों हाथ लेते हैं। लंदन में तो कह दिया था कि भारत में लोकतंत्र जो है वो ख़त्म होने के कगार पर पहुंच गया है। ये भी कहा था कि यहाँ की जो अदालतें हैं, जो मीडिया है, वो निष्पक्ष नहीं रह गया है, उस पर कई तरह के प्रेशर हैं। ये भी कह दिया था कि संसद में हमें बोलने नहीं दिया जाता है, यानी डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई है। अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका के दौरे पर जाने वाले हैं और ये उनका राजकीय दौरा है। रेड कारपेट पर उनका जो बाइडन जो राष्ट्रपति हैं और उनकी धर्मपत्नी व्हाइट हाउस में स्वागत करने वाले हैं। 22 जून को उनके सम्मान में डिनर आयोजित किया जाएगा, जिसमें अमेरिका की क्रीम वहाँ पर मौजूद होगी, यानी जानी मानी हस्तियाँ वहाँ मौजूद होंगी। इससे ठीक पहले राहुल गांधी अमेरिका पहुँच गए, वॉशिंगटन डीसी, कैलिफोर्निया और फ्रांसिस्को, न्यूयॉर्क, मतलब हर जगह उन्होंने अपने कार्यक्रम लगवाए सैम पेट्रोडा को भेज करके। और वहाँ जिस जिस तरह के इन्होंने बयान दिए हैं, पता नहीं मतलब इनके बयान कोई इनको लिख करके दे रहा है या ये जो अक्ल में आता है वैसा बोल देते हैं, मतलब समझ से बाहर की बात है। और ये भी समझ से बाहर की बात है कि ये ब्रिटेन में जाकर के या यूएस में जाकर के ही इस तरह के बयान क्यों देना चाहते हैं? क्या इसलिए कि नरेंद्र मोदी की इस समय वैश्विक वाहवाही हो रही है? अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन हिरोशिमा में अगर जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के मौके पर मिलते हैं नरेंद्र मोदी से, तो उनसे ये कहते हुए सुने जाते हैं कि भाई आप अमेरिका में बहुत लोकप्रिय हैं, आप राजकीय दौरे पर आ रहे हैं, 22 जून को आपको हम डिनर होस्ट कर रहे हैं व्हाइट हाउस में, और आपके साथ डिनर करने की होड़ इतनी ज़्यादा है कि लोग सिफारिशें लगवा रहे हैं इधर-उधर से। मेरा तो मन होता है कि मैं आपसे ऑटोग्राफ लूं। ऑस्ट्रेलिया पहुंचते हैं तो वहां पर प्रधानमंत्री इनको बॉस बताते हैं। जब बीच में एक कंट्री में जाते हैं, वहाँ के प्रधानमंत्री अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर उनकी अगवानी करके उनके पैर छूने लगते हैं। और ये भी सबको पता है कि भारत की जो इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है, वो कोविड काल के बावजूद विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है। रक्षा सुरक्षा से जुड़े हुए जो भी हमारे चुनौतियां हैं, कठिनाइयां थी, उनका समाधान किया है। पाकिस्तान को, चीन को उसकी हदों में रखा है। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो जितने पैरामीटर्स होते हैं, उन सारे पैरामीटर्स पर नरेंद्र मोदी की सरकार खरी उतरी है। चाहे नई संसद बनाने का की उपलब्धि हो, चाहे सेंट्रल विस्टा जिसमें 50 से ज़्यादा मंत्रालयों के दफ्तर एक साथ बिल्डिंग्स में रहेंगे, या प्रधानमंत्री का नया ऑफिस और आवास, उपराष्ट्रपति का नया ऑफिस और आवास जो सेंट्रल विस्टा का ही हिस्सा है, वो सब बन रहे हों। पूरे देश में जो सड़कों का जाल बिछ रहा है, चौड़ी सड़कें बन रही हैं और हाईवे, एक्सप्रेसवे बन रहे हैं, वाटरवेज बन रहे हैं, एयरवेज को नई गति मिली है, ट्रेन्स की सूरत हाल बदली है और इसको लेकर के अब इनका फ्रस्ट्रेशन कुछ ज़्यादा ही बढ़ रहा है। इनको लग रहा है कि 2014 2019 के बाद अब 2024 में भी नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं, इनको रोकना बहुत मुश्किल काम लग रहा है। इसलिए तरह तरह की टूल किट्स जो हैं वो फिर से अस्तित्व में आ रही हैं। वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, बीबीसी की दो किस्तों में डॉक्यूमेंट्री, जॉर्ज सोरोस का मैदान में उतरना, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना, मोदी को हटाने के लिए मैं आठ हज़ार करोड़ डॉलर भी खर्च कर सकता हूँ, इस तरह के वाहियात बयान देना। इधर तेरह महीने का दिल्ली में तथाकथित किसान आंदोलन चलाने वाले फिर से जो पहलवान बेटियाँ हैं, जो तेरह महीने का आंदोलन चलाने चलाने वाले थे दिल्ली में, अब वो फिर से आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं। इस बार बहाना है कि महावीर फोगाट के परिवार की जो लड़कियाँ हैं उनके साथ यौन शोषण किया है। कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह ने, जो बीजेपी के एमपी हैं। यानी कुल मिलाकर के एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जा रहा है कि किसी तरीके से नरेंद्र मोदी को 2024 में रोका जा सके। अब इसके लिए जितना भी प्रयास कर सकते हैं, विपक्षी दलों की एकता के प्रयास नीतीश कुमार, केसीआर, ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, शरद पवार सब लगे हुए हैं और विपक्षी एकता कभी हुई ही नहीं है, ना 2014 में, ना 2019 में, ना 2024 में होने वाली है। तो राहुल गांधी ने जो जो बयान वहाँ पर दिए हैं, जिस तरीके के उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी को भगवान के साथ भी बैठा दो तो वो भगवान को भी समझा देंगे कि दुनिया को कैसे चलाना है। इसके अलावा जिस तरीके से उन्होंने फिर से मुस्लिम लीग को एक सेक्युलर पार्टी बता दिया, जिस तरह उन्होंने ये एक बयान दे दिया कि साहब मुसलमानों की हालत आज हिंदुस्तान में ऐसी है, जैन की, पारसियों की, सिखों की हालत ऐसी है जैसी 80 के दशक में दलितों की थी। अब भूल जाते हैं राहुल गांधी के 80 के दशक में उनकी अपनी कांग्रेस की सरकार थी। पहले इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और उसके बाद उनके पिता उन्नीस सौ नवासी तक प्रधानमंत्री रहे थे। तो दलितों की अगर बुरी हालत थी तो उसके लिए ये अपनी ही दादी को और अपने पिताजी को ही जिम्मेदार ठहरा रहे हैं एक तरीके से। तो इसलिए मैंने कहा कि ये क्या बयान देते हैं, क्यों देते हैं, क्या कहना चाहते हैं, दुनिया को क्या समझाना चाहते हैं। और वहाँ अमेरिका में अगर सेलेक्टिव प्रेस के लोग बुला भी लो आप, या कुछ कांग्रेस समर्थक लोगों को आप किसी सेमिनार में किसी जगह पे बुला करके संबोधित भी कर लो, तो उससे क्या होने जाने वाला है, समस्या बाहर है। पर हाँ, इससे खुद राहुल गांधी की ऑलरेडी जो छवि है ही नहीं, और लोग उनको लेकर के मजाक ज़्यादा उड़ाते हैं, उनके बयानों को लेकर के मजाक ज़्यादा उड़ाते हैं, इनकी छवि और ख़राब हो रही है। इनके परिवार की भी छवि खराब हो रही है, क्योंकि तीन-तीन प्रधानमंत्री इस परिवार ने दिए हैं। तो बिल्कुल समझ से बाहर की बातें हैं जो ये बयान देते हैं और जिस तरह के बयान देते हैं। इनके फ्रस्ट्रेशन की एक वजह ये भी हो सकती है, हाल में कांग्रेस ने दो राज्यों में सरकार बनाई है, एक हिमाचल प्रदेश में और दूसरी कर्नाटक में। हिमाचल प्रदेश में ये चुनाव प्रचार के लिए ही नहीं गए, इनकी बहन प्रियंका गांधी वाड्रा गई थी। अब वहाँ हार जीत का अंतर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में वो कुछ हजार वोटों के अंतर से ही हुआ है। उतने वोट अगर बीजेपी को मिल जाते उनकी फिर से सरकार बन जाती, बीजेपी को कम वोट मिले वहाँ कांग्रेस की सरकार बन गई। पर ना हिमाचल में कांग्रेस की जीत का श्रेय राहुल गांधी को मिला, क्योंकि उस समय तो ये भारत जोड़ने में लगे हुए थे, और ना ही कर्नाटक की जीत का श्रेय इनके सेहरे पर, सिर पर सेहरा बांधा। इसकी वजह ये है कि भारत जोड़ो के समय जरूर इन्होंने 20-21 दिन लगाए, लेकिन जब एग्जिट पोल आ रहे थे तो आज तक वाले जो एग्जिट पोल करने वाले एक्सिस माई इंडिया के गुप्ता जी, उन्होंने एक चौंकाने वाला खुलासा किया। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को कर्नाटक में जितनी सीटें मिल रही हैं, इसमें 19 प्रतिशत नरेंद्र मोदी की वजह से मिल रही है। उनके दौरों की वजह से, उनके भाषण की वजह से, उनके रोड शो की वजह से। और कांग्रेस को जो बहुमत मिला है 136 सीटें मिली हैं, इसका, इसमें केवल एक प्रतिशत जो श्रेय है, वो गांधी नेहरू परिवार को है। इसमें प्रियंका गांधी वाड्रा भी हैं, राहुल गांधी भी हैं, सब हैं ये। सोनिया गांधी भी एक सभा को संबोधित करने के लिए गई थी, केवल एक प्रतिशत। तो वहाँ भी इनको श्रेय नहीं मिल रहा है। तो इनकी परेशानी, इनके फ्रस्ट्रेशन, इधर नरेंद्र मोदी को जिस तरीके से तारीफों पर तारीफें मिल रही हैं, देश के भीतर भी उनकी लोकप्रियता बढ़ रही है, नई पार्लियामेंट बनाना, उसको लोकार्पित लोकार्पित कर देना, ये कोई मामूली बात नहीं है। 2024 का लोकसभा चुनाव से पहले भगवान राम के मंदिर का भी लोकार्पण हो जाएगा, दर्शनों के लिए खुल जाएगा। ये भी इनकी परेशानी और फ्रस्ट्रेशन की एक बड़ी वजह है। दूसरे, और तो कुछ सूझ नहीं रहा है। अमेरिका जाते हैं तो वहाँ जाकर के भी भारत जोड़ो यात्रा की ही चर्चा कर रहे हैं। और एक बात जरा सोचने की है, इनके फ्रस्ट्रेशन की जो वजह है, बहुत लंबे समय तक इस परिवार का एक औरा था, एक प्रभाव था, एक रुतबा था। वो रुतबा अब छिन गया है। अब दस साल से सत्ता से बाहर हैं। इससे पहले भी डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, ये नहीं थे। लेकिन माना जाता है कि मनमोहन सिंह तो इन्हीं के हाथों की कठपुतली थे, तो इन्हीं का शासन था। पर दस साल हो गए हैं, कहीं किसी एक अफसर को इधर से उधर नहीं कर सकते हैं। राज्यपाल, मंत्री बनाना, मुख्यमंत्री बनाना, ये तो अब भूल जाइए। दो राज्यों में जरूर इन्होंने मुख्यमंत्री और मंत्री तय किए हैं, हिमाचल और कर्नाटक में। बाकी इनके लिए निराशा का वातावरण है। पार्टी के भीतर भी बगावत की स्थिति है। कोई राहुल गांधी को अपना नेता मानने को तक को तैयार नहीं है। यही हाल विपक्षी दलों का है। विपक्षी पार्टियों में ममता बनर्जी से लेकर के शरद पवार तक, अरविंद केजरीवाल से लेकर के केसीआर तक, कोई राहुल गांधी के नेतृत्व में नरेंद्र मोदी के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एकजुट होकर के चुनाव लड़ने को तैयार नहीं है। और पता है कांग्रेस को पिछली बार कब पूर्ण बहुमत मिला था देश में? उन्नीस सौ चौरासी में, और वो भी इंदिरा गांधी की हत्या की वजह से। राजीव गांधी को सहानुभूति वोट मिल गए थे और 400 प्लस सीटें मिली थी।
और जिस तरीके से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 2014 में दो सौ बयासी सीटें अकेले भारतीय जनता पार्टी को मिल जाना, पूर्ण बहुमत से अधिक, और फिर 2019 में 303 सीटें मिल जाना। नरेंद्र मोदी की 2019 की जीत इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है और दो उन्नीस सौ चौरासी की राजीव गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस को 400 सीटें मिलना इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि तब इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी, पूरे देश में एक सहानुभूति की लहर थी तो वो मिल गई। लेकिन 2019 में नरेंद्र मोदी को जो 303 सीटें मिली 2014 से भी ज़्यादा, वो उनके कामकाज, उनकी लीडरशिप, उन्होंने जो देश का विदेशों में मान बढ़ाया और जिस तरीके से अर्थव्यवस्था को संभाला, उसकी वजह से उनको 2019 में फिर से बहुमत मिला। और राहुल गांधी जिस तरीके से हाथ पैर मारते घूम रहे हैं, नई पार्लियामेंट के इनॉग्रेशन का इन्हीं के इनिशिएट करने पर 19 विपक्षी दलों ने बायकॉट किया, जिसको जितने भी बुद्धिजीवी हैं, जितने भी पढ़े लिखे लोग हैं, अलग-अलग सेक्टर में काम करने वाले करीब 270 लोगों के हस्ताक्षरों से युक्त एक पत्र जारी किया गया था उस समय, और कांग्रेस और विपक्षी दलों की उसमें आलोचना की गई थी कि लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर बन रहा है और आप उसके इनॉग्रेशन के समारोह का ही बायकॉट कर रहे हैं। और क्यों कर रहे थे? अमेरिका में अपने एक जगह एक भाषण करते हुए राहुल गांधी को सुना होगा, जब राजदंड को प्राप्त करने वाले थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साधु साधु संतों से, उससे पहले वो साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए दिखाई देते हैं। तो अमेरिका में एक भाषण में इन्होंने उसको एक तरीके से पाखंड बताने की कोशिश की, लेकिन यहाँ सोशल मीडिया में इनका ठीक ऐसे ही साष्टांग प्रणाम करते हुए एक वीडियो जारी कर दिया गया। तो ये कितना झूठ बोलते हैं, कितना खुद पाखंड करते हैं कि ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर करें ऐसा तो वो पाखंड बताते हैं, और खुद इन्होंने कहीं किया है, संभवतः उज्जैन की महाकाल नगरी में किया है या किसी और स्थान पर किया है, लेकिन ऐसे वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर चल रहे हैं। अब इनके सामने धर्म संकट ये भी है कि ये नई संसद का, सेंट्रल विस्टा का जितने विकास के काम हो रहे हैं, जितनी ये हाईवेज, एक्सप्रेसवेज, एयरवेज, हवाई अड्डे बन रहे हैं, उनकी प्रशंसा किस मुंह से करें? इतने एम्स बन रहे हैं, इतने मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं, यूनिवर्सिटीज बन रही हैं, तो कैसे प्रशंसा करें? क्योंकि वो तो अपने भाषण में जहाँ भी जाते हैं बताते हैं कि 60 साल में, 70 साल में कितने एम्स बने, कितने हवाई अड्डे बने, कितनी सड़कें बनी और हमारे पिछले 9 साल के कार्यकाल में कितना काम हुआ है, और उसको ये काट नहीं सकते। मजाक तो उड़ा सकते हैं, लेकिन जो आंकड़े वो प्रस्तुत करते हैं वो तो ये उसकी तो काट नहीं कर सकते। दूसरे, इनको ये भी लगता है कि केदारनाथ का बिल्कुल एकदम रूपांतरण कर दिया गया, भव्य परिसर बन गया, काशी विश्वनाथ कॉरिडोर बहुत अच्छा बन गया, भगवान राम का मंदिर बन ही रहा है, उज्जैन में महाकाल की कायाकल्प हो गई, सोमनाथ से रिलेटेड भी गलियारा भव्य बन गया, चारों धाम को जोड़ने के लिए हाईवेज बन रहे हैं पहाड़ों पर और दूसरी जगहों पर। तो इनको लगता है कि नरेंद्र मोदी ने तो ऐसे काम कर दिए हैं कि वो उनको कोई रोक नहीं सकता 2024 में। तब ऐसे में फ्रस्ट्रेशन नहीं निकलेंगी या मोदी के लिए गालियां नहीं निकलेंगी इनके मुंह से, तो और क्या निकलेगा? क्योंकि मैं उस शब्द का प्रयोग नहीं करना चाहता था, पर करना पड़ रहा है। इनको तो एक तरीके से ऐसी हालत में ला करके खड़ा कर दिया है नरेंद्र मोदी ने कि ये वो कहते हैं ना कि घर के रहे ना घाट के। कांग्रेस के भीतर भी ये कोई करिश्माई नेतृत्व प्रदान करने में विफल रहे हैं। विजनरी नेतृत्व तो छोड़ ही दीजिए, लेकिन जिस तरह के काम नरेंद्र मोदी ने किए हैं, 80 करोड़ लोगों को डेढ़ दो साल तक लगातार मुफ्त भोजन उपलब्ध कराना, तो इनको लग रहा है कि नरेंद्र मोदी की किसी भी तरीके से छवि खराब करिए। यही वजह है कभी लंदन जाते हैं, कभी अमेरिका जाते हैं। अमेरिका इसलिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी अमेरिका की यात्रा पर जाने वाले हैं, राजकीय यात्रा पर जाने वाले हैं, तो कुछ थोड़ा सा वहाँ पर माहौल खराब करिए, नरेंद्र मोदी के बारे में गलत सलत कहिए। लेकिन इन्हें नहीं पता कि इससे इनकी अपनी छवि कहाँ जा रही है और गर्त में जा रही है और ये मजाक का विषय बन रहे हैं।
और इनका फ्रस्ट्रेशन इसलिए भी बढ़ रहा है कि भ्रष्टाचार के केस में, नेशनल हेराल्ड के केस में ये इन पर शिकंजा कसा हुआ है। और ऑलरेडी मानहानि वाले मामले में तो दो साल की सजा इनको सूरत की कोर्ट सुना ही चुकी है, जिसका उल्लेख भी इन्होंने अमेरिका में किया कि वो ऐसे पहले शख्स हैं जिनको मानहानि के केस में मैक्सिमम सजा सुनाई गई। तो इनको लगता है, और ये इस तरह का दावा भी करते हैं कि भारत की जितनी भी संस्थाएँ हैं वो प्रेशर में काम करती हैं। तो ये चीज़ें राहुल गांधी की छवि को, उनके परिवार की छवि को और रसातल में लेकर के जा रही हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।